नमस्कार साथियों मैं आद सुबह से देख रहा था कुछ अंद भक्त बीजे पी के और लोकदल के बारी-बारी ये परचार कर रहे हैं कि मैंने सर छोटू राम को गदार कहा और इस तरह की बात मेरे द्वारा कहीगी मैं बड़ा सपस्ट आप लोगों के साथ एक चीज करना चाहूंगा वो वीडियो का आपके सामने भी है जब शहीदी दिवसकल बना रहे थे तो उस समय बड़े साफ शब्दों में मैंने कहा था कि आज भी हिंदुस्तान के रिकॉर्ड में शहीद आजम भगत सिंग शहीद आ एक ऐसी चिंगारी को लो देने का काम किया तो जिसने एक ऐसा परिवर्तन देश में लाया जो इस देश को अजादी के कार पर लेकर गया अगर उन प्रस्तितियों को देखे तो मैंने उन लोगों के लिए बात कही थी जिन लोगों ने शहीद आजम भगत सिंग के खिलाफ के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर बड़े-बड़े जमीनों के इलाके मिले और आज के दिन में भी रेवन्यू रिकॉर्ड में आप देख सकते हैं कि उन लोगों को किस तरीके से गोवर्मेंट अफ इंडिया के दस्तावेज बताते हैं कि समान अंगरीजी हुकूमत ने देने का काम किया मैं आपको एक चीज साजा करना चाहूंगा कि जो लोग आज फेस्बुक ट्विटर पर या लग-लग चीजों का दुष्परचार कर रहे हैं उन लोगों को याद दिलाना चाहूंगा कि डॉक्टर अजी सिंग चोटाला जी ने पाकिस्तान में जाकर सर छोटु राम के पुरानी जो यादे थी उनको लाकर गड़ी सापला के अंदर स्तापित करने का काम किया था मैंने स्वेम लड़ी सापला में दो साल से जो लंबित सर छोटु राम का स्टेच्चू था जिसका उदगाटन नी वारत सरकार होने दे रही थी सरकार को मजबूर करकर उसका उदगाटन कराने का कारे किया था मैं तो इतना बोल सकता हूँ कि आज हमें इतियाज से समझना पड़ेगा कि अंग्रेजी हकूमत ने बहुत से ऐसे लोग थे जो अजादी के बाद अपने नाम के आगे सर लगा कर गूनते थे उन लोगों को अंग्रेजी जी हकूमत के कहे वे फैसलों के अंदर गवाई दे कर जो हमारे वीर योद्धाओं थे उनको जेलों की सलाकों में बंद करवाने उनको फांसी की सजा दिलाने में मदद करी थी और मैं तो सभी युवा साथियों से कहूंगा कि आज सबसे पहले जो लोग मेर को ये बात कह रहे हैं उनसे ये पूछने का काम करो कि अगर वो सहीदे आजम भगत सिंग को पूझने का काम करते हैं वो मानते हैं कि तीन धाओं ने तेहिस तेहिस साल की उमर के अंदर इस देश के लिए अपनी जवानी कुर्बान करने का काम किया था आज उनको क्यों गदार हिंदुस्तान के रिकॉर्ड में कहा जाता है आज आप राए साब की उठाकर देखो आज आप जैलदार की उपादी उठाकर देखो बहुत से ऐसे लोग थे जो अंग्रेजी हुकूमत के दबाव में रहकर हिंदुस्तान के वीर यो दाओं को दबाने के लिए कोटों में गवाईयां देने का काम करते थे और मैं तो आपको सोचने पर आज आपको कहना चाहूंगा कि अपनी सोच को लेकर जाओ इतियास पड़ो और हमें समझना पड़ेगा कि वह ऐसे लोग कौन थे जिनने अजादी के बाद भी अपने नाम के आगी यो पादियां लगाने का काम किया था और जो साथी सर छोटुराम को इस पूरे वाक्य से जोड़ने का काम कर रहे हैं उन साथियों को बताना चाहूंगा सर छोटुराम केवल मतर सर नहीं थे वो तो किसानों के मसिया थे रैबर आजम थे उनने तो ऐसे ऐसे कदम उठाए जिनने बदलाव के लिए किसान को मजबूत करने के लिए इस देश को एक नए नक्षा कदम देने का काम किया था और सेट छाजुराम जी की जहांबाद थी सेट की उपादी साथियों उनको किसी अंग्रेजी हकूमत ने देने का काम नहीं किया था शेट छाजूराम तो जब सेट के राये थे जब उनने कलकत्ता में जाकर बड़े बड़े वेपारियों को पैसा देकर उनके वेपार खड़े कराने का काम किया था तो मुझे लगता है कई ऐसे साथी हैं जो इतियास को ना समझते ना देखते